ओके ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट अपग्रेड की। मैं कोई भी कलर चाहे कर सकता हूँ, जैसे रेड चाहिए तो मैं रेड कलर पे क्लिक करूंगा, लाइट्स रेड हो जाएंगे। अगर मैं ग्रीन पे क्लिक करूंगा तो लाइट्स ग्रीन हो जाएंगे, ब्लू करूंगा तो ब्लू हो जाएगा। So this is how it looks after the whole setup. But उससे पहले hello people, what's up? Welcome to the first video of 2022. तो इससे पहले भी मैंने एक सेटअप का वीडियो बनाया है, वो आपको इधर ऊपर आई बटन में दिख रहा होगा। So things are pretty much the same, but नया साल है तो कुछ नए अपग्रेड्स भी हैं और इस वीडियो में we'll talk about those upgrades. सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे ज्यादा पूछे जाने वाली चीज की, that are these lights. तो मैं इससे पहले जो यूज करता था वो 50 वॉट के फ्लड लाइट्स यूज करता था। अभी मैंने इन न्यू PAR LIGHTS में अपग्रेड किया है। तो अगर मैं इसका मॉडल नंबर स्पेसिफिकली बताऊं तो that is L P C double zero seven H. So जितने भी बड़े स्टेज शोज होते हैं वहां पे इसी लाइट का इस्तेमाल होता है। तो मेरे पास अभी ऐसे दो लाइट्स हैं। इस लाइट में दो मॉडल आते हैं, एक विथ वायर एक विदाउट वायर वाला। विथ वायर है सेवन एच और विदाउट वाला है सिर्फ सेवन। तो मेरे पास जो है विथ वायर वाला है। मैंने विथ वायर वाला क्यों लिया, क्योंकि आगे अगर मुझे नए लाइट्स लाने हो तो मैं इसी के साथ पैचिंग करके साथ में जोड़ सकता हूँ, मुझे अलग-अलग से कनेक्शन देने की जरूरत नहीं है। इन लाइट की खासियत ये है कि ये डी एम एक्स प्रोग्रामेबल है और इसको मैं कोई भी कलर चाहे कर सकता हूँ। सपोज मुझे नीला चाहिए तो नीला हो जाएगा, हरा चाहिए तो हरा हो जाएगा, पीला चाहिए पीला हो जाएगा। तो जो कलर चाहिए आप कोई भी कलर में इन लाइट्स को प्रोग्राम कर सकते हैं। अब बात करते हैं इन लाइट्स को म्यूजिक के साथ कैसे सिंक करना है, वो भी मैं वीडियो में आगे बताऊंगा, लेकिन वो मैं SOFTWARE वाले पार्ट में बताऊंगा। तो अगर किसी को ये लाइट्स खरीदना है तो इसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये अराउंड दो से तीन हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगा आपको, डिपेंडिंग ऑन योर लोकेशन। मैं प्रेफर करूंगा कि आप ऑफलाइन जाके देख के लेके ही आओ, क्योंकि इनमें कोई वारंटी गारंटी नहीं होती। तो अगर आप जाके लेके आओगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, एंड नहीं मिल रहा तो अमेजोन जिंदाबाद। अब बात करते हैं नेक्स्ट अपग्रेड की, that is पहले जो था वो ड्यूअल कैमरा सेटअप था, यानी कि एक CANON 200D, एक GO PRO। अभी एक तीसरा कैमरा और आ गया है जो एक्चुअल में कैमरा नहीं है, it's just an IPHONE 12। मैं इसको भी ऐसा थर्ड कैमरा यूज़ कर लेता हूँ अगर मेरे को कभी रिकॉर्डिंग करना होता है। तो जो इंस्टा पे भी जो जितनी भी मेरी स्टोरीज वगैरह होती है वो सब भी मैं इसी से डालता हूँ। बाकी एप्पल के कैमरा के बारे में तो आप सबको पता ही है, मैं क्या तारीफ करूँ। अब बात करते हैं SOFTWARE की। तो टोटली मैं अभी चार SOFTWARE एक साथ यूज़ करता हूँ जब मैं एक सेट प्ले कर रहा होता हूँ। पहला है रिकॉर्ड बॉक्स, दूसरा है साउंड स्विच, तीसरा है वर्चुअल dj और चौथा है ओबीएस। जो रिकॉर्ड बॉक्स है वो DDJ 400 control करने के लिए यूज होता है, ये तो आप सबको पता ही है। एंड जितने भी जो ऑडियो रिकॉर्डिंग होती है जो आप सुनते हो वो सारा रिकॉर्ड बॉक्स में ही रिकॉर्ड होता है। कैसे रिकॉर्ड होता है ये मैंने पहले वाले वीडियो में एक्सप्लेन कर रखा है, आई बटन या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आ रहा होगा। बाकी बचे दो software, that is virtual DJ and sound switch. तो साउंड स्विच बेसिकली इस लाइट को प्रोग्राम करने के लिए, यानी कि एक गाना चल रहा है और उस गाने में मुझे लाइट्स कैसे चाहिए, यानी कि नीला चाहिए, पीला चाहिए, हरा चाहिए, वो सारा जो है मैं साउंड स्विच के थ्रू प्रोग्राम करता हूँ।
दिक्कत यह है कि जो रिकॉर्ड बॉक्स SOFTWARE है और साउंड स्विच है वो दोनों कंपैटिबल नहीं है। इसकी वजह से मुझे एक थर्ड पार्टी SOFTWARE यानी कि वर्चुअल dj भी यूज़ करना पड़ता है साथ में, ताकि वर्चुअल dj जो है वो साउंड स्विच को बता सके कि अभी करंटली डेक पे कौन सा गाना चल रहा है। तो अगर मैं एक पिक्टोरियल डायग्राम दिखाऊं तो इस तरीके से दिखे।
फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को कोई गाना प्ले करना है, जैसे ब्राउन मंडे ले लेते हैं, तो सबसे पहले मैं जाऊंगा साउंड स्विच में और ब्राउन मुंडे गाने का लाइट शो डिज़ाइन करूंगा। लाइट शो डिज़ाइन करने का मतलब कि एक एक लाइन पे, यानी कि ये मुंडे पागल है सारे, ये फर्स्ट लाइन है, तो इस फर्स्ट लाइन में मुझे कौन से कलर का लाइट चाहिए, किस इंटेंसिटी में चाहिए, फ्लिकर चाहिए या फिर जैसा भी मुझे चाहिए वो मैं डिज़ाइन करूँगा। जैसे फर्स्ट लाइन है तो उसमें मुझे ब्लू लाइट चाहिए, तो जैसे आप देख सकते हैं ये ब्लू लाइट है फर्स्ट लाइन में, और जैसे ही सेकेंड लाइन आ जाए फिर मैं चाहता हूँ कि जो लाइट का कलर है वो रेड हो जाए। तो जैसे आप अभी देख सकते हैं ये लाइट रेड हो गया है। तो मैं ये सारा जो है लाइट शो डिज़ाइन करूँगा, ये मैं करूँगा अपने सेट परफॉर्म करने से पहले ही साउंड स्विच में। तो एक बार ये लाइट शो डिज़ाइन होने के बाद अब आते हैं परफॉर्मेंस वाले पार्ट में। तो उस टाइम मैं क्या करूँगा, रिकॉर्ड बॉक्स के फर्स्ट डेक पे ब्राउन मुंडे गाने चलाऊंगा और सेम टाइम पे वर्चुअल dj पे भी फर्स्ट डेक पे ब्राउन मुंडे गाने चलाऊंगा। तो रिकॉर्ड बॉक्स से मैं DDJ 400 control करता हूँ और जितना भी जो ऑडियो है वो रिकॉर्ड बॉक्स से बाहर जाता है, यानी कि जो आप ऑडियो सुनते हो रिकॉर्ड बॉक्स की ऑडियो है। और वर्चुअल dj का काम ये है कि वर्चुअल dj जो है मिडी सिग्नल भेजता है साउंड स्विच को, ताकि साउंड स्विच लाइट को बता सके कि अभी डेक पे कौन सा गाना चल रहा है। तो बेसिकली रिकॉर्ड बॉक्स से DDJ 400 and audio का पूरा काम और लाइट का जितना भी काम हो रहा है वो सारा जा रहा है वर्चुअल dj, यानी कि वर्चुअल dj पहले साउंड स्विच को सिग्नल भेजेगा और साउंड स्विच आगे लाइट को सिग्नल भेजेगा कि अभी ब्राउन मुंडे गाने चल रहा है और अभी इस इस तरीके से लाइट आपको दिखाना है। तो इस तरीके से पूरा FRAMEWORK काम करता है। अब बात करते हैं ओबीएस की। तो अगर मैं स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूं तो मैं ओबीएस का यूज़ करता हूं।
अब नेक्स्ट जो बात करते हैं वो इन LIGHTSTAND के बारे में। तो जो मैं रेगुलर टी स्टैंड आता है लाइट वाला, मैं वही यूज़ कर रहा हूँ। ये मैंने यहाँ पास वाले दुकान से पंद्रह सौ रुपये का लिया था। तो बेसिकली इसमें अलग अलग क्वालिटी आते हैं और क्वालिटी के हिसाब से पैसा है। ये जो हज़ार रुपये से शुरू होता है पच्चीस सौ रुपये तक जाता है। नॉर्मल रेगुलर सा स्टैंड है, कुछ इसमें इतना खास नहीं। अब बात करते हैं नेक्स्ट चीज़ की, that is SOUNDSWITCH DONGLE। तो लाइट्स कंट्रोल करने के अलग अलग कंट्रोलर्स होते हैं, जैसे D M X five one twelve controller हो गया, पायलट टू थाउजेंड हो गया, ग्रैंड एम ए टू हो गया। तो ये सारे बड़े बड़े कंट्रोलर्स हैं जो ये डी एम एक्स लाइट है उसको कंट्रोल करने के लिए यूज होता है। लेकिन अगर मुझे यही चीज़ लैपटॉप से करना है तो मुझे एक इंटरफेस चाहिए होगा जो लैपटॉप के जो सिग्नल है उसको डी एम एक्स में कन्वर्ट करे, और ये जो डोंगल है साउंड स्विच का वो यही काम करता है। तो ये जो डी एम एक्स कंट्रोलर है ये तीन हज़ार रुपये का है, लेकिन ये इंडिया में नहीं मिलता। तो ये मैंने अपने दोस्त जो कनाडा में रहता है उससे मैंने मंगवाया है। तो अगर आपको ये चीज़ चाहिए तो आप शायद अमेज़न पे ढूंढ सकते हैं। अगर मुझे अमेज़न पे मिल जाता है तो मैं उसके लिंक ज़रूर डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, नहीं तो आप अपने किसी बाहर के दोस्त से बोलिए, वो आपको खरीद के वहाँ से भिजवा देगा। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट अपग्रेड की। तो मैं अभी टू मॉनिटर्स यूज़ कर रहा हूँ, एक अपना लैपटॉप का स्क्रीन और एक मॉनिटर अलग से।
ये जो लैपटॉप है इसमें रिकॉर्ड बॉक्स चल रहा होता है ताकि मैं अपना जो कंट्रोलर है वो कंट्रोल कर सकूं, और ये जो है वर्चुअल dj चल रहा है ताकि मैं ये जो लाइट्स हैं उनको कंट्रोल कर सकूं। एंड यहीं पे ही जो है मिनिमाइज साउंड स्विच है जिससे मैं लाइट्स को कंट्रोल कर सकता हूँ। अगर जैसे रेड चाहिए तो मैं रेड कलर पे क्लिक करूंगा, लाइट्स रेड हो जाएंगे। अगर मैं ग्रीन पे क्लिक करूंगा तो लाइट्स ग्रीन हो जाएंगे, ब्लू करूंगा तो ब्लू हो जाएगा। तो ऐसे आप कोई भी कलर जो भी आपको चाहिए हो वो आप इस SOFTWARE के थ्रू कर सकते हो।
अब बात करते हैं नेक्स्ट चीज की जो है पोर्टेबल SPEAKER जो मैं यूज करता हूँ। ये है BOAT का स्टोन 1500। ये 40 वाट का SPEAKER है, पोर्टेबल SPEAKER है, पावर सप्लाई की जरूरत नहीं है, कहीं पे भी लेके जा सकते हो। छोटी मोटी पार्टी हो रही है, मतलब ज्यादा नहीं, 10 लोगों की पार्टी हो रही है, तो उसके लिए ये सेटअप बहुत है। तो ये मैंने अराउंड 5 टू 6 के का लिया था। अगर आपको पाँच छह हजार के अंदर कोई पोर्टेबल SPEAKER चाहिए तो this is one of the best option that is available in the market.
अब बात करते हैं नेक्स्ट चीज की, दैट इज जो ये पीछे बैकग्राउंड में जो लाइट्स चल रही है, तो ये बेसिकली दिवाली की लाइट्स है, ये मैंने ऐसे स्पेसिफिकली खरीदा नहीं है। ये आपको दिवाली के टाइम पे कहीं पे भी ऐसे बाहर मिल जाता है। तो इस लाइट को स्पेसिफिकली बोलते हैं झरना लाइट, तो वही है, ये आठ सौ हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा। अगर मुझे इसका भी अमेजॉन लिंक मिलता है तो मैं वो भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर चाहिए तो आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो यही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, एंड अगर कोई डाउट्स है, सजेशंस हैं तो Instagram पे आप मुझे डीएम कर सकते हैं। मेरा Instagram आईडी है at the rate E D M vans, तो वहाँ मैं रेगुलरली बिहाइंड द सीन्स वगैरह पोस्ट करते रहता हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, stay safe.
Break shit, let the fucking beat rip.